सत्सुरिय काल जी दा खालस टीवी देखन वाले देश दुनियां दे साड़े सारे दर्शकान दा बहुत-बहुत स्वागत है पंजाब दियां वडियां खबरान दे इस खास बुलिटन दिनाल मेहर शहर अनकौर आज तिन अप्रेल है दिन बोधवार है नानक्षा ही सम्मत पांचोच पंजादे मुताबेक अज एकी चेत हो गया खबरान दे इस खास बुलिटन दे विच्चत होन सारियां वडियां ताजा थे एहम खबरान दास दे निया सब्तो पहला मौसम दी ताजा जानकारी मौसम बिपाग दी पविखवणी दी मुताबेक पंजाब दा मौसम अठ अप्रेल तक बिल्कुल साफ है मीदी कोई संभावनान नहीं है पर इस दरम्यान मौसम बिपाग ने पूरे देश देले गर्मी नू लेके जड़ा अलर्ट जारी कीता है ओ चिंता वाड़ा है एस साल अत दी गर्मी पवेगी खास करके अप्रेल तो लेके जून मी न्याद विच कैरान दी गर्मी पवेगी हीट वेव दे जड़े मुलक दे विच आठ दिन होंदे ने इस वार ओवी दिन रेंड दी चितावनी है पार्त विच जदो मैदाननी इलाके विच बात तुवा तापमान चाली डिगरी जां फिर उस तो वद्ध होंदा है ते पहाड अंद तापमान का टुकर 3 डिगरी जा फिर उस तो ते पहुंच जांदा है ता उसनों हीट वेव मन्या जांदा है मौसम बिपांग मुताबिक अगले 3 मीने 6 सूब्या माधपरदेश महराश्टर गुजरात करनाटका और शात अंद्रा परदेश दे विच बहुत जादा गर्मी पवेगी अगले हफते पंजाब फिच दो तो पांच दिग्री तक तापमान वदूगा हालांके उनथी तो ती मार्श तक तेन देन पए मी करके उन्वी पंजाब च का टोकर तापमान च लगातार तीसरे देन एक डिग्री दी कमी वेखी गे काल लीक डिग्री कट आ है गौणी सुबह रेनादा तापमान 1.8 डिगरी हिठा आया हिमार्चल देवेच फेर तो मी ते बर्फबारी दा अलर्ट है लंगी रात तो मौसम बदल गया दो पच्छ मी गडबडियां एक्टिव हो गईया ने उच्छे पहाणा वेच सर्दियां वर गी ठांड मैसूस होएगी ते अर्ताली कंटे निजड़े आउन वाले ओना देवेच पूरे सूबेच मी पैयन दी संबावना है पिछले मार्च मी ने देवेच पंजाब दे मोखमंतरी पगवंतमान दे जिला संगरूर देवेच कई थाई जहरी ली शिराब पीन कारण लोकन या जानना गईयां सन इस मामले तेहुन पंजाब हर्या हाई कोट ने मान सरकार नों नोटिस पेज के जवाब मंगया नकली शिराब कारण गईयां इकी जाना दे मामले दी जाँच सीबी आई जा हाई कोट ने सेवा मोकत जाजनू सौमपन दी मंगवाली पर्टीशन विच दस्या गया कि पिछले साथ सुप्रीम कोट ने नकली श शिराब कारण 105 लोग कांदी जान गई सी इसतो बाद मुख मंतरी ने मजिस्ट्रेटी जान्च दे हुकम दे सान इसते बावजूद वी 2021 च फेर पंजाब दे वेचे जहरीली शिराब कारके 107 जानना गईयां सान 2021 दे वेचे यूपी तो बाद नकली शिराब कारण जान गवाउन वालां दे मामलेच पंजाब देश पार वेचे दूसरे नमबर ते सी टीशन करताने दस्या के सुप्रीम कोट ने स्ताई मार्च दोजार तेई नू पंजाब सरकार नू नकली शिराब ते रोक लॉनली कद तडले नाड नकली शिराब बना बना वेच रहे नी। जाहर तोरते सुप्रीम कोट दे हुकमां दी सही टंग नाड पालना ना कीते जान करके एहाद सावापर या। दिशान देश लागू करन दी पटीशनर ने मांग कीती। हाई कोट ने सारे तथा नू गौर्णाल सुनदे हुए मान सरकार नू नोट्टे स पेज देता है। तेहुन पंजाब सरकार नू इस मसले ते जवाब देना पावेगा। दरान अदालत नू दस्या के हाले पुरुस ने कटना वाली था दी पच्छान करनी है के कटना दा था हरयाना विच है जा पंजाब दे विच है। पंजाब सरकार वलो अदालत नू दस्या गया के इस दे लेयो ना नू प्रीतपाल सिंग दी लोड है ओही कटना वाले था नू दिखावेगा पर फिल हाल प्रीतपाल सिंग दी अजही हालत नहीं है क्यों हो कटना स्थानते जा सके। सुनवाई दारान पटीशनर दे वकील ने अदालत नू दस्या के जे सरकार वलो नानू एंबलस मही अकरवाई जान दी या ता उ प्रीतपाल सिंग नू कटना वाली थानते लजा सकते ने। मार्या कोट्या गया। एक पटीशन पंजाब रियाना हाई कोट वेच विचारा दीने। चेक्ट विच सोध करके दे विच सहस्तारी सिक्षब्द जोड़े आ गया सी। अर्जी विच पटीशन ने वी कहा के सोधनू चुनोती देनवाली पटीशन पेंडिंग होन दे बावजुद ते एक्तूबर दोजार ते इनू नोटिफिकेशन जारी करके वोटर सुची तियार करन दा कम शुरू कीता गया सी। जे केंदे इस वोटर सुची राही चोन होन दी है ता 70 लख सैस्तारी सिक्ष वोटरा देदकार तो वान जे रह जानगे। इस सारे तरक दे के वोटर सुची तियार करन दे ओस मुताबिक चोना करवान दे रोकलान दी पटीशन दे विच मंग कीती गई है। सैस्तारी सिक्ष न दी पटीशन दी और वाले फैसले मुताबिक ही चोना दा नतीजा निर पर करन दा होकम दिता जावे। ने नोटिफिकेशन नो रद करदता है। सरकार खिलाफ जबरदस्त रोस मुझारे वी कीते। रजंदर सिंग दीप सिंग वालाने किया कि APMC Act वीच सोधनु सरकार रद करे। सरवन सिंग पने कैंदी ने के सरकार साईलोस दा परबंद अपनी हथां दे वेचलावे। लग्खोवाल हरिंदर सिंग लग्खोवालने किया कि सरकार मनियां तोड़न दी नीती तो बाज आ जावी बल्वीर सिंग राजजीवाल दा मननना है कि सरकार ने चोणादे मद्देनजर विरोध तो डर्दिया नोटिफिकेशन वापस लेता है नवे साइलोज जिला संग्रूर पटियाडा बर्नाडा लोदे अना स्री मोकसर साहब ते फाजल का देविच बांड गे, हाल साइलोदे अनाज पंडारं दी सम्रता वक्री वक्री होवेगी, पंजाब चेस्वले दरजन साइलोज नो मंडी याड एलाने अगया सी, दूसरे प पंजाब बंडी बोर्ड दे चेर्मेन हरचान सिंग बरसट ने उन्नी फर्वरी नो बोर्ड अफ डारेक्टर्स दी मिटेंग देविच एना मार्केट कमेटियां नो मर्ज करन दी तजवीज देन दे हुकम भी दिते सन, इस तो बात 10 दिलें याड चबी मार्केट कमेटिया पंजाब दे मुखमंतरी पगवंतमान दे एलान दी किरकरी होन तो बच गई है क्योंकि रखबा ते महल कलान टोल पलाजे दो अप्रेल नो अद्धी रात 12 वजी तो पहला शाम नो ही बांध कार देते गे पंजाब दे कौमी शारा ते कामकारन वाली प्रमुख टोल कमपनी रोहन राज़्दीप ते पंजाब सरकार विचाले फैसला किसे वी तन पतन ना लगन करके लोदे अना बठेंडा शारा ते पैंदे रखबा ते महल कलान टोल पलाजे रात नू 12 वजी दी बजाए शाम न आते किसान अंदोलन कारण होई नुकसान दी पर पाईली मियादव दा और नू लेके हाई कोट दा दरवाज्जा खड़काया सी पर कोई राहत नहीं मिली हालाके एक दिन पहला ये जानकारी मिली सी के हाई कोट ने मामले दी सुनवाई अग्गे पाधती है ते ओधों ताक टोल बांद नहीं होणगे पर कम्पनी ने दो में टोल नाके बांद करन दे विछी पलाई समझी ओधर चोंड जाबते दियो लंगणा दे डरों मुखमंतरी पगवंतमान जा फिर किसे हो रागू वलनों इसनों सियासी रंगत ना दें दे विछी पलाई समझी जा रही है क् पिछले समय दे वेच जदोवी मान सरकार ने टोल बंद कीते ने ता मुखमंतरी पगवंतमान टोल पलाजें दे बंद होन दा एलान उससे टोल पलाजे ते जाके कारदे सन एक वड़ी रैली किती जान दी सी पर एद की चोंड जाबते करके जहा करन तो टाड़ा ही वट्या जांच अजंसी एडी ने दिल्ली हाई कोट नू दस्या है के दिली दे मुखमंतरी अर्विंद केजरी वाल ही आपकारी को टाले दे मुख साजिश करता हन। ने दिल्ली सरकार दे मंतरियां आप लीडरां ते होर व्यक्तियां दी मिली पोगत नाल दिल्ली आपकारी कोटाले दी मुख साजिश करी। ने सुनवाई दिले सूची बाद है। होर लीडरां दे लईवी थोड़ा राख खुलया है। एडी ने टीमसी लीडर मुख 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 साजिश कर लिया है। एच छुटी नेगोशियबल इंस्ट्रूमेंट एक्टर थारां सो क्यासी अधीन होएगी। छुटी किसे वी वपार उद्योग जां होर संस्ता विच काम कर दे सारे करमचारियां दे ले एलान ने गई है। इस दिन आली पंजाब दे मुख चुण अधकारी सिब्बन सी ने पंजाब च काम करन वाले। पंजाब पुलस दे स्पेशल डीजीपी अर्पित शुकला ने दसया किया दर्श चून जापता लगंतुबाद पंजाब पुलस ने 17111 जमान ती वारंट लागू कीते ने। आमादमी पार्टी ने मुश्किल हलाता दर्मियान वी दो होर उमीदवारां दे नावा दा एलान कार देता है। अननदपुर साहिब सीट तों आमादमी पार्टी ने पार्टी दे पंजाब च मोखबलारे मालविंदर सिंग कंग अति हुश्यारपुर सीट तों कॉंग्रेस चों आप दे विच शामिल होए डॉक्टर राज कुमार चब्बेवाल नों टिकेट दिती गई है। बीजेपी नों भी हुण चटका लगया है। बीजेपी नों टिकेट मिलन तो बाद रवनीत सिंग बिट्टू लुदे आणा दे विच लगातार पर चार कर रहे ने। लोड शो दोरान बिट्टू ने परताप सिंग बाजवानों लुदे आणा तो चोन लडन दी चुन आते देती। हाला के लो दे आणा तो बिट्टू दरा सौखा नहीं होवेगा। बादे चोना दे नाल नाल खाली होई सीट दे जिमनी चोन नहीं करवाना चोदी एसे करके अस्तीफा लटकाया जार है। एसे दर्मियान आप चाड़के बीजेपीच गए सुशील कुमार रिंकु दे शीतल अंगराल दोमानों होण सीरपीफ सुरख्या दे दती गई है। बीजेपी दिया मेरबानियां दे सदका दोमें लीडरानों वाई प्लास रख्या मिल गई है। बीजेपी बीजेपी ने वड़ा चटका पंजाब च देही देता होण बची अकली दल पार्टी है। बीजेपी ने डोरे पारखी ने ते कितना किते तिनने लीडर खुद भी बीजेपी च जान दे इच्छो खन। पहला नाम प्रोफेसर प्रेम सिंग चंदू माजरा, दूसरा साबका कैबनेट मंतरी सुर्जीत सिंग रखडा ते तीसरा नाम सिकंदर सिंग मलूक का दा है। एक खबर किनी कि साच होवेगी ये ता आउंदे दिनां दे विच्छी पता लग सकता है। परेंद्र मोदी दी चोन पर चार रैली होवेगी हालांके तरीक ता नहीं मिथी गी पर रैली दिया त्यारियां जरूर शुडू हो चुकिया ने रैली सेक्टर चौनती दे ग्राउंड वेच कीती जावेगी। इसरेली दे विच्छ पाजपा तिन सूबे पंजाब हर्याना अते हिमाचल तों पीड कठी करन दी त्यारी कर रही है क्योंकि चंडी गड़ दी हाद देना तिना सूबयां दिनाल लग दी है। किसान लीडरा ने संकर्ष दे पंजामे देन एक नमा फैसला लेया है। किसान देश पार देविच बीजेपी लीडरां दा विरोध करन गे मुद्धी सरकार दे पुतले फूकरन गे नाल ही पंजाब सरकार मान सरकार खिलाफवी अर्थी फूक मुझारा पूरे पंजाब चकीता जावेगा। जाओगा के शुबकरनुक्य में खतम किता गया। जागरिती यत्रामा कड़ियां जानगे बीजेपी लीडरां तो स्वाल पुछन दिलेई पोस्टर लाए जानगे। आप लम्मे मार्च कड़ांगे जागरती होनगे मुद्देनु बार्न वास्ते यहाँ पूरे देश वे चो रहां देखो पंजाब हराने जे मंडियां बाकी ता मंडी नी है कि उथे ता मंडी नी है कि गलता जहूँ। पंजाब देखो पकम अंतमान जी कर रहे हर्याने पर प्रोग्राम होगा को कि गिर्फतारियां ऐसे बड़े सैनी सरकार रहे हैं विदपाजपा तो ओदा ओदा भी ओदेखो जोगदन ओभी अर्थिके नालसी मिक्स करके साड़ांगे दुआ स्टेट्टां में जाट्ट हो पंजाब सरकार दा विरोध इस करके किता जा रहे हैं क्योंकि पंजाब सरकार ने सूबे दे नौ निजजी साइलेस नू कानकपंडारंदी खुल देन दा नोटिफिकेशन जारी कार देता है जिसते नाल मंडियां खतम होन दी कगार ते आ गई याने जे कहने साड़ियां मंगा असात अप्रेल तो बाद भी नी मनियां जान दिया ता नौ अप्रेल नू असी शंभू बॉर्डर ते रेल्वे ट्र पूरा देश एक साल तेरा महिने पूरे दिली दे बोड़ना दे बैके लड़े आए मंडियां खतम करनवाश्तियों कुनून आए सी और एने राहीं भी मंडियां खतम कीतियां जा रही हैंने तो ऐसी समझाओंदे वे सबल हुआंगे वाही गुरू कर पकर रही ताहीं ड़ चुरू किता प्रोग्राम के कले कले किसान तक कसी लेके जांगे तो अड़े चैनल दे माद चैनला दे माद्यम तो भी असी अपील कर देया हर एक किसान नूं के एनू थोड़ी जी गलता लाल चना मनलों के मेरा शेती कम छुट गया खेड़ा मेरा कम निबढ गया वो थे को पत्रकारां दे स्वालना ते डल्लेवाल ने स्वष्ट किता के असी किसे एक पार्टी दा नहीं पलके असी हकूमतां दा विरोध कर रहे हां जिना ने जहीं निजम बढ़ाए ने जो साड़े हित विच नहीं है हां यह जुरूर है कि साड़े लोका नूँ शहीद करे गोलिया मार के सिदियां ओ साड़े लोका नूँ दबावे कि अंदोलन चे नहीं जाना पिंडाज बैठया नूँ फिर की दा अबरोध करिये जी फिर कांग्रेस दा बरोध शुरू कर दिये ता मतलब जीड़ा वी किसाना दे वलो प्रेस कांफरेंस किते जान दी देर सी वड़ा एलान किते जान दी देर सी के मान सरकार ने फैसला वापस भी ले लिया किसाना दे रो नूँ देख देया हुया उनना दे दबावे चाके किहा जा सकता है कि मान सरकार ने साइलोस गोदामा दे वेचकान साथ प्रेल नू पंजाब ते चंडीगड समेथ पूरे देश विश्टार ने दालान किता सी पर उना तो पहला उना तार ने तो पहला ही सरकार ने फैसला वापस लेला 15 मार्श नू पंजाब सरकार दे वल्लो जारी किते गे नोटिफिकेशन नू सरकार ने खुद ही रद कर दता है जानकारी पंजाब मंडी बोर्ड दे चेर परस्तन हरचन सिंग बरसट अतियाम आद्मी पार्टी दे पंजाब चमुख बुला रहे मालविंदर सिंग कांग ने प्रेस कॉंफरेंस करके दिती ते दावा किता कि असी किसाना दे नाल खड़ी हाँ किस तरह किसान पावन्दी डिवेल्मेंट किती है किस तरह 11 फेस विच जेड़ी मंडी 2014 तो चल रही बनी होई सी की बंद पही सी ओनों असी चालू किता और वाखवाख थामा ते मंडी बोड़ दे अदारे नों मुझभूत करन वास ते असी हार पदर ते कारवाई कर रहे है और जेड़ी ये खाबर चल रही है ये बिलकुल राजनीती तो प्रेरित खाबर है बरसट अते कांग ने एवी दावा किता के पंजाब चिप कदे भी मंडी सिस्टम खतम नहीं होवेगा कैंदे विरूदी पार्टियां बेबुनियान खबरा फैला रहे हैं पंजाब ते मुखमंत्री पगवांत मानने ता कैंदे पिछलियां सरकारां वेले 2013 तो किते ओडर किते ने जानिके उनना ने एड़डा एड़डी गाज है वे पिछलियां सरकारां ते सुटी है प्रंतु फेर भी सरदार पगवांत सिंग मान जी ने अज्जे होकम जारी किरवाए ने के इना अनु सिर्फ स्टोर सेंटर रहें दो साब जाडर रद किते गए ने और कल्ले पिछले अउडर ने किते 2013 तो लेके फूर तक जिनने भी साईलों नो सब याड़ बनाया गया सी हो और सारे अउडर रद किते गए ने इस ता अउडर जारी हो चुके है और नंबर एदा 2424 है और नंबर 117 बंजा 166 है इसलही किसे नूँ एशंका करन दी जरूरत नी के जिस दिम्तों सरदार पगमांद सिंग मानजदी सरकार आई है हर पदर ते हर पदर ते जाके लोका निया समस्यामा हल करन दे यतन की ते जान देने मालवेंदर सिंग कांग निया काली दालते दोश लोने कहा के 2013 दे विश्टा तो आड़ी सरकार सी सुगवीर बादल डेपटी सीम सान ओदो साइलोस दा विरोध तुसी क्यों नहीं किता क्यों के ओस सब कार पोरेट करा अनेंदराल मिले हुए सान एस करके विरोध निसी कर दे कॉंग्रेस लीडर परताफ सिंग बाजवाते भी कांग वरे केंदे कॉंग्रेस सरकार विले अठ साइलोस नूँ प्राइवेट मंडियाना रूप दता गया सिता ओस वक्त कॉंग्रेस ने भी क्यों विरोध नहीं किता कि प्राइवेट सेलो नूँ प्राइवेट मंडि बनोना मान सामने ते आज ठल पाती बंड करती ते मेरा स्वाल हर सिमरत को और बादल जी नूँ है जीड़े कल दे संग पार रहा कि हर सिमरत जी 2013 ते तो अड़ी सरकार सी बादल साम उख्मंत्री सी है काली पाजपा सरकार सी तो अड़ी सरकार दे समय इसे तरीक के नाल छेथ हमा ते प्राइवेट सेलो नू प्राइवेट मंडियां दा रूप देता गया ते हर सिम्रत को और बादल जी दे मूँचो जबान ही निकली क्यों नी तो अड़े को एदा विरोध किता गया क्यों क्यों कि तुसी सब मिले हो तुसी कारपरेट करा नियानल मिले हो और दूसरे साधे सतकार योग पंजाव दे बहुत ही बजुर्ग लेता परताब भाजबा जी मेरा इननु इस सवाल है भाजबा साब तुसी ते पंज पंडारंदी मनजूरी देती सी जिसकार के किसाना च वड़ा रोज देखनों मिल रहा सी विरोधी तरानेवी तिखा रोज ताया सी ते मान सरकार होण ओस हालात विच नहीं हैगी के हर मुद्द दे उत्ते रोज चाल सके एक पासे ता दिल्ली दे विच पार्टी दे के हो ज जाब दे विच वी जे किसान मान सरकार दे रोज दे विच खड़े हो जानगे खिलाफ खड़े हो जानगे ता एक वड़ी मुश्किल अजड़ी ओ खड़ी हो सकती है तिस सरकार ने इस मुश्किल नूँ खड़ी होण तो पहला ही स्यान पड़ा फैसला लेंदे होए अपने फैसले तो पैर पिछे खिच ले शिरी गुरु ग्रांट सहीब जी दी 2015 दे विच पिंड बरगाडी च होई को और बेदवी दे एक मुख मुल्जम नू फड़न लईता 9 साल लागे पार जमानत 2 मी निद विची मिल गई है बिल्कुल तुसी सही खबर सुन रहे हो के बरगाड दर्ज करवाउंदे है वड़ा खुलासा कार्णियां दावावी कीता सी के सौधा साथ गुर्मीत राम रही मते हनी परीत ने बेदवी दे हुकम देते सन बाकाइदा मिटिंग दे विच दे आर्डर जारी कीते गए सन परदीप क्लेर ने क्या सी के 2015 दे विच राम रही मते ह हनी परीत नो जो पता लगया सी के एक सिख पर चारक दे पर चार तो पर बावित डेरा प्रेमिया ने डेरे दे लॉकेट गले चुला के सोट देते ता दो में गुस्से विच आगे हुकम देता के तुसी फिर की कर रहे सी तुसी भी ओना दे गुरू श्री गुरू गरंद स मिल गई है दो पक्खां कार केस नो जमानत देती गई है पहला ता कलेर दे वकील ने किहा के बेद्वी दे मुख साज़िश करता नो जमानत मिली हुई है ता उसनो भी मिलनी चाहें दिया दूसरा दारे सामने रख्या गया के हाई कोड़ विच सौदा साध दे बेद्वी द केस फ्रीद कोड़ी था चंडीगर ट्रांसफर किते जान जिसनो मनजूर कर दे हुई सारे केस द चंडीगर दी जिला अदालत दे विच ही चल रहे ने सो एक पासे था ओ मुल्जम है जिसनो बहुत सालां बाद फड़या गया नौ सालां दे लंबे वक फे तो बाद फड़य उड़या गया पगोडा हो गया सी 2 मीन दे विच उनूंग जमानत मिल गी दूसरे पासे देश दे विच जहें बहुत सारे केस ने जड़े ती ती सालां तो 3-3-4-4 दहाक यां तो बाद ने सजामापूरीया हो चुकियां पर उन्हान परोल भी नहीं मिल दी उन्हां पक्कि सिंग गुर्मीत सिंग इंजीनियर दी पकी जमानत रद कर दती है बेंद सिंग कतलकांड विच सजा कट रहे बंदी सिंग गुर्पीत सिंग इंजीनियर दी पकी जमानत नूर रद कर दता गया इस दी जानकारी खुद गुर्मीत सिंग ने दती जिसते काली दल दे परदान वी मुखमंत्री पगवंतमान ते एंटी सिख होंदा इल्जाम लाया है। बादन ने किया कि गुरमीद सिंग शांती नाल जून दोजार तेई दे विच मिली पर्मानेट बेल तो बाद अपना जीवंचियों रहिसान है। देदा आरते जान भुज के जेल पेज जा गया है नहीं सुभी ने इल्जाम लाया कि मान सरकार ने गुरमीद सिंग दी मानू भी नी बक्षिया। उना नू बेज़त करन दे लई संबन जारी कार देते गेने चितावनी देती गई है कि जे उना दे पोतने सरेंडर ना किता त कि देखियो कि दे जाज साहिव कोई अडवार्स आडर ना पास कर देना जी सनाल मैंनू जा मेरे जमांत देन वालयानू पर विखवी चर दिक्कत आ जारी। वकील साहिवान ने पर उसा दिवाया सी कि अजेही नौबत आउं तो पहला ही आपां सरंडर करवा देवांगे। असी सारे संगत के जवाब दे हां अथे कौमी अंसाव मोर्चा तोहाटे लई ही लगया हुया है। संगत जी आज स्थेती एहे है कि मेरी जमांत राद हो चुकी है, नोन बेलेवल वारंट जारी हो चुके हान। मेरे माता जी अथे जमांतियां देवी बेलेवल वारंट जा इह में नू आज स्ताई तरीक नू पता लगया है। संगर जी आउनवाड़ी स्थिती दा अंदाजा लाउंदे बावजूद वी सही कदम वी चुक्कन वीच सफ़र रहन दी मैं पूरी जिम्यवारी लेंदा हां। मेरे जमानत दीन वाड़या नू होन वाड़े नुकसान नू हिला वसीला बांदे ही पूरा करंदा प्रोषाधि वांदा हां। इशले साल 4 अक्तूबर नू गिरिफ्तार कीता गया सी। एस साल जनवरी मी निविच एडी ने दिली श्राव को टाले मामले विच वी जड़ी चार शीट पेश कीती सी। वीच वी संजे सिंग दा नाम सद कीता सी। संजे सिंग आमादमी पाटी दी से आसर दे वेच सरगर्मियां दे विच दिखाई दे सकते ने। संजे सिंग नों जमानत बाद केजरी वाल मनीश सोधिया ते स्ते इंदर जैन वास्ते वी वड़ी उमीद जागी है। संजे सिंग नों मिली जमानत बाद पंजाब दे मुख मंतरी पगवंत मानने के है। साच दी हमेशा जित्थ हों दिये संजे सिंग जी दी जमानत होई है। संजे सिंग दी खबर नाल वापसी हो गई है। पर दूसरे पासे मनीश सोधिया नों हाले तक राहत नहीं मिली मनीश सोधिया तब इक साल तो विए वाद समय तो जेल देविच पांद ने डिली द रावज एविन्यो genome कोट्ट ने सी सुधिया दी जमानत 6 अपरैल तक सुनवाई टाल देती है सुनवाई दरान मनीश देवकील ने कहा कि जांच अजंसी ये साबित नहीं कर सकी कि पैसा उना तक पॉंच चयावी है मनीश सोधिया खलाफ केंदे जांच पूरी हो चुकी है सुप्रीम कोड ने जांच अजंसी नो 6 मीन याच जांच पूरी करन ली कहा सी तेस सोधिया 13 मीन यादो जेल दे वेच ने उतर दिली दे सियाम अरविंद केजरी वाल नो 15 दिना दे लेई जुडिशल कस्टरडी विच ते हाँ जेल पे जे जांतो बाद होन चार होर वड़े लीडरा नुवी जेल पे जे जांदियां खबराहान तेस ता खुलासा अरविंद केजरी वाल दी कैबनेट मंतरी आतशी ने कीता है तेस बड़े खुला से दे दर्मियान अर्विंद केजरी वाल दी पतनी सुनीता केजरी वाल ने पार्टी दी कमांड भी अपने हाथ विच ले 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 गे हैं उना दे कार पार्टी दी सारे विदायका दी मिटिंग हुई मन्या जा रहा के विदा एका दे मान वेच केजरी वाल दी गिर्फतारी तो बाद बैठ्या डार दूर करन दी कोशिश ओना ने कीती है उधर विदा एका ने भी मांग कीती है के केजरी वाल अस्तीफान ना देन असी मजबूती नाल ओना दे नाल खड़े हा लंगे दिन अदाल्त विच एडी ने रस्या सी के केजरी वाल दावा कर देने के शिराब को टाले विच गिरिफतार पार्टी दे लीडर विजे नायर आथशी अते सौरपार दवाज नू रिपोर्ट कर दे सन आथशी ने क्या के एडी ते सी बेई दे कोड पिछले डेड साल तो ये बयानदार छे बयान एडी चार शीर दे विच भी आदाल्त विच इसनों चुकंदा मकसर की है वज़ा ए है के बीजे पी नू लगदा है के के जिवाल से सोधिया संजे सिंग स्तेंदर जैनत जेल दे विच ने इस दे बावजुद भी कहएदे आप मजबूत है होनों दूजी कतार दे आगवनों भी जेल दे विच पौणा चौधी है आच्छी ने खुलासा कीता कि मेरे एक बहुत करीब भी ने मैंनू बीजे पी ज़ायन करन ली के है मैंनों क्या गया है के तुसी आपना सियासी करियर बचालो जहान फिर जील जान दिली पाठक नुवी गिर्फतार करन्दी त्यारी है मुझे ये बताया गया कि आने वाले कुछी दिनों में मेरे पर्सनल रेजिडेंस पे ED की रेड होगी ना सिर्फ मेरे घर में ED की रेड होगी मेरे रिष्टेदारों मेरे परिवारवालों के घर में रेड होगी उसके बाद हम समय बार हमें गिरफदार किया जाएगा आज इस मंच के माध्यम से आप सभी के चैनल्स के माध्यम से भारतिय जंता पार्टी को ये बताना चाहती हूं कि हम आपकी धंकियों से डरने वाले नहीं हैं हम अर्विंद केजरीवाल के सिपाही हैं हम भगत सिंग के चेले हैं आथशी दे इस वड़े दावेतो बाद बीजेपी दे लीडर हरीश खुराना मूरे आए केंदे आम आदमी पार्टी दे लोकतार उजानना नमिया नमिया मनोहर कहाणिया सुनोदे ने आथशी उस सक्ष दा नाम दसे जिसने उना नुए जान कारी देती हैं नहीं ता केंदे सिद्धा पोलिस्कोल जाके शिकायत करांगे पंजाब कॉंगरस उदा एक सुक पाल सिंग खेरा निवी चोटकी लई है केदे एडी दे सामने केजरी वाले आथशी दे सौरब पार दवाजदा नाम लाएके सियासी चाल चली है एक तीर नार दो शिकार के तेने आथशी दे सौरब सीम ओदे दी रेस विच ने तेहोड उना ते इलजाम लाके के जीवाल ने अपनी पतनी सुनीता दा सीम बंदा रा साफ कर देता है तो सियासा दे विच कदों कि थे की हो जावे असी आम लोक नहीं समझ सकते गुमराक उन इश्थिहार मामले दे विच सुप्रीम अगली सुनवाई 10 अप्रेल नो होगी अदालत ने विच कहा के राम देव ते बाला कृष्णू सुनवाई मौके हाजर रहना पोगा सुनवाई दरान राम देव दे वकील बलवीर सिंग ने अदालत नो दस है के योग गुरू माफी मंगन ले थे मौजूध हन पीड होन कर तो बाद अदालत ने फटकार लओ दे कहा के यह हल्फ नमा सही नहीं है वकील ने जिदो हल्फ नमा पढ़के सुनाया ता अदालत ने कहा के जहें मामले विच होकमां दी उलंगना करन वड़ा माफी मंग दाया असी राम देव दी माफी नी सुनना चौन दे असी राम खिलाफ चूठे ब्यान देंदा मुकदमा विचलूगा अदालत ने राम देव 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 वकील नू सपष्ट कहा के तुसी होन केस दा सामना करनली त्यार रहो सुप्रीम कोटी फटकार तो बाद राम देव ते बालाकृष्ण कोट रूम च पहुंच गे ते राम देव बिना शर्त माफी मंगली बैंच ने क्या सिर्फ सुप्रीम कोट ही नहीं देश दी हर अदालत देव देशां दा सनमान किता जाना चाहिंदा तुसी अदालत देव देशां दी पालना करनी सी पर तुस्त हाद दी पार कर देती अदालत ने क्या कि जिदो पतंजली हर शेर व पंजाबियां वडियां खबरां दे इस खास बुलेटन दिवेच थ्वाडे साब तो इजाज़त चौनेयां तानवाद